तो हम बात कर रहे हैं धर्ती पर मौझूद अलग-अलग सुगंध और उनके हम पर पढ़ने वाले प्रभाव की सुगंध में वो शक्ती है जो कि मानसिक शांती का हिसास कराती है तो चलिए अब जानते हैं कि घर से नकरात्मक उर्जा को खत्म करने के लिए किस सुगंध का प्रियोग आपको कैसे करना चाहिए सुगंध के प्रियोग से तमाम शारिरिक और मानसिक समस्याओं से आप मुक्त हो सकते हैं इसके साथ-साथ अगर आपके घर में नगरात्मत्ता का प्रभाव पढ़ रहा है तो भी सुगंध के जरीए उन्हें दूर कर सकते हैं कोई भी पूजन हो, कोई भी अनुस्ठान हो, कोई भी हमन हो, उसमें सुगंध का विशेस महत्म है जब भी कोई पूजापाट खत्म होता है और उसके निम्मित हवन करते हैं तो उसमें गुगुल मिलाते हैं, उसमें धूप मिलाते हैं, उसमें घृत मिलाते हैं उसमें कई प्रकारे के सुगंधित पदार्थों का प्रियोग करते हैं, द्रब्यों का प्रियोग करते हैं, घी का प्रियोग करते हैं, उसको सुगंधित बनाते हैं। इसका मूल उद्देश होता है कि जब हम सुगंधित पदार्थ से हवन करेंगे तो वह सकरात्मक उर्जा के रूप में हमें प्राप्त होगी. हमारे घर में जो नकरात्मक उर्जा है उसका समन होगा उसके प्रभाव से. घर में सुबा और शाम को लोबान चलाएं. लोबान को एक मिट्टी के बरतन में रखकर पूरे घर में खुमाएं. आपके घर से हर प्रकार की नकरात्मक उर्जा दूर होगी. तो घर के कोने कोने में होगा सकरात्मक उर्जा का संचा. नकरात्मक शक्तियां दूर हो जाएंगी. आप भी सुगंद के इन प्रयोगों को अपने जीवन का हिस्सा बनाएए. इससे आपके जीवन की बगिया महकने लगेगी और आपके जिंदगी सकरात्मक उर्जा से भर आपके जीवन कारेगी. बिरो रपोर्ट गुटिस्टोडेए.